अगर आप भी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स के दीवाने हैं तो मैं आपको बता दूँ कि आज का वीडियो आपके लिए ही है। आ गई 120 किलोमीटर का माइलेज देने वाली made in India electric cruiser motor bike. जी हाँ, कस्टमाइज व्हीकल और साउंड इंजीनियरिंग के निर्माण में विशेषज्ञता रखने वाली एक घरेलू स्टार्टअप इग्निट्रॉन मोटोकॉर्प ने अपनी पहली इलेक्ट्रिक क्रूजर बाइक साइबॉर्ग के साथ भारत के two wheeler electric vehicle segment में एंट्री का ऐलान किया है। आपको बता दूँ कि ये प्रीमियम इलेक्ट्रिक मोटर बाइकों की एक रेंज होगी जो एक बिल्कुल नया मोटरसाइकिल एक्सपीरियंस देगी। एक बार फुल चार्ज होने पर CyborgYoda electric cruiser bike 120 kilometre तक की दूरी तय कर सकती है। ये बैटरी स्वैपिंग सुविधा के साथ आती है। कंपनी के मुताबिक इस बाइक की टेस्टिंग भारत के सबसे दुर्गम इलाकों और जलवायु परिस्थितियों के हिसाब से की गई है। इतनी सब जानकारी से तो आप समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो काफी शानदार होने वाला है। तो चलिए आपको साइबॉर्ग के बारे में पूरी डिटेल बताते हैं। वीडियो शुरू करूँ उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, हमारे चैनल NJ hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। वेल, आपको ये बताना बेहद एक्साइटिंग है कि योडा की बाइक लवर्स के खास सेगमेंट की जरूरतों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। योडा कंपनी की पहली और भारत की पहली made in India electric cruiser motor bike है जिसमें एक स्वैपेबल बैटरी मिल रही है और इसमें ऑटोमोबाइल के लिए एक्साइटेड लोगों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। कंपनी के अनुसार साइबॉर्ग नाम के तहत इग्निट्रॉन मोटोकॉर्प इंडियन मार्केट में तीन प्रोडक्ट्स पेश करेगी। इसकी शुरुआत कंपनी अपने पहले फ्लैगशिप प्रोडक्शन योडा से करेगी जो कि एक क्रूजर स्टाइल मॉडल होगा। इस रेंज में क्रूजर, रेगुलर और स्पोर्ट्स सेगमेंट की इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिलों को भी पेश किया जाएगा। इतना ही नहीं, आपको मिलेगी हर एक किलोमीटर पर फास्ट चार्जिंग की सुविधा। जी हाँ, साइबॉर्ग स्टेशन भी बना रही है जो हर एक किलोमीटर पर मौजूद होगा। ये कॉम्पैक्ट होम चार्ज सॉकेट है जो फास्ट चार्जिंग की सुविधा देते हैं। यहाँ बैटरी को 30 मिनट में 50% तक चार्ज किया जा सकता है। ये बैटरी स्वैपिंग स्टेशन के साथ साथ एसओएस रोड साइड असिस्टेंस के लिए भी साझेदारी कर रहे हैं। इतना ही नहीं, सर्विस चार्ज, आपूर्ति और सेवाओं के लिए ऑनलाइन पेमेंट के जरिए वेंडर के अकाउंट में पैसे जमा किए जा सकेंगे। इसके साथ ही ब्रांड ने बैटरी और मोटर के डिटेल्स की जानकारी साझा नहीं की है, लेकिन ये दावा किया जा रहा है कि ये इलेक्ट्रिक क्रूजर बाइक एक बार फुल चार्ज होने पर 120 किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। साइबॉर्ग बड़े पैमाने पर वायर्स की नीड को पूरा करने के लिए दो और प्रोडक्ट लॉन्च करेगा जो एक अच्छी रेंज, पावरफुल मोटर और किफायती कीमत वाला होगा। फीचर्स की बात की जाए तो सारे अपडेटेड फीचर्स से लैस होने वाली ये बाइक साइबॉर्ग योडा में एलईडी टेल लाइट्स और टर्न इंडिकेटर्स, कीलेस इग्निशन, एक anti theft alarm, pillar backrest, side pannier box और एडजस्टेबल सस्पेंशन सेटअप दिया गया है। कंपनी ने फिलहाल इसके हार्डवेयर डिटेल्स का खुलासा नहीं किया है, लेकिन बाइक की तस्वीरों से पता लगता है कि इसके फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और पीछे ट्विन स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर्स मिलेंगे।
कंपनी को अपने नए प्रोडक्ट से बहुत ज़्यादा उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। कंपनी के संस्थापक राघव कालरा ने कहा, हमें अपने नए ब्रांड साइबर्ग के साथ electric two wheeler motor bike segment में प्रवेश की घोषणा करते हुए खुशी हो रही है। वाहनों का निर्माण और विकास करना ज़रूरी है और साइबर्ग देश में इलेक्ट्रिक वाहन के प्रति लोगों की बढ़ती मांगों को पूरा करने, पर्यावरण के अनुकूल चलने और बेहतर समाधान पेश करने में मदद करेगा। हमने इसका निर्माण करते समय ग्राहकों की संतुष्टि को केंद्र में रखा है। लॉन्चिंग की बात करें तो फ़िलहाल इसके बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आई है। तब भी बता दें कि कंपनी इस साल के मध्य तक इसको भारत में लॉन्च कर सकती है। कीमत की बात करें तो अपकमिंग साइबॉग योडा को कंपनी एक लाख चालीस हज़ार रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च कर सकती है। हमें लगता है आपको अपकमिंग साइबॉग योडा बाइक के बारे में जानकर काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपकी फेवरेट बाइक की लिस्ट में साइबॉग अभी से शामिल हो गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।